Hello students, welcome to your own channel English with Mokshita. और आज हम करने वाले हैं एट्थ लेसन 9th class का मोमेंट बुक का A House Is Not a Home. ठीक है, हाउस देखो, कोई किसी भी बिल्डिंग को, किसी भी मकान को हम हाउस बोल देते हैं। और होम, होम क्या होता है? होम होता है जिसमें फैमिली मिलके रहती है, प्यार से फैमिली मेम्बर रहते हैं ना जिसमें, वो होम, ठीक है ना। तो डिफरेंस समझ में आ गया। हाउस मीन्स भी घर होता है, होम मीन्स भी घर होता है, ठीक है। होम होता है जिसमें फैमिली मेम्बर प्यार से रहते हैं, वो होम होता है। और हाउस कोई भी बिल्डिंग, ठीक है ना, कुछ कोई भी उसको हाउस बोल सकते हैं हम, ठीक है। तो a house is not a home, कि एक हाउस होम नहीं होता है, ये लेसन का नेम है आपका। तो लेसन समझे ध्यान से। This story reflects the challenges of being a teenager. देखो कल जो लेसन किया था हमने द लास्ट लीफ, उसमें भी टीनेजर आया था और इस लेसन में भी टीनेजर हैं। तो टीनेजर बेसिकली क्या होता है? टीनेजर एज कौन सी एज होती है जिसमें बच्चा ना तो बड़ा होता है और ना ही छोटा होता है, मतलब जो चाइल्ड से बड़ा हो जाता है और अडल्ट से छोटा रहता है, यानी means age between thirteen to nineteen, यानी जो सोलह साल से तेरह साल से नाइनटीन के बीच में जो एज होती है वो टीनेजर एज होती है, ठीक है। तो दिस स्टोरी, ये स्टोरी क्या बताती है? चैलेंजेस बताती है। किसका? टीनेजर का। कौन से चैलेंज और प्रॉब्लम ऑफ ग्रोइंग अप, जो उनको बड़े होने में यानी बढ़ने में जो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है और जो चैलेंज आते हैं, जो चुनौतियाँ आती हैं उनके जीवन में, उनके बारे में बताती है ये story. How does the author overcome his problem, और ऑथर है जो लेखक है वो कैसे अपनी प्रॉब्लम पर ओवरकम होता है, काबू पा लेना यानी नियंत्रण पा लेना, तो कैसे नियंत्रण पा लेता है अपने प्रॉब्लम्स पे, तो वो हम स्टोरी में पढ़ेंगे। तो let's start the lesson. My first year of a high my first year of high school felt awkward. Awkward होता है परेशान हो जाना, कि मैं अपने फर्स्ट ईयर, जो मेरा पहला साल था हाई स्कूल में, ठीक है, वो क्या था, मैं क्या महसूस कर रहा था, परेशान महसूस कर रहा था अपने आप को, ठीक है, परेशानी महसूस कर रहा था। After leaving junior high At the head of my class कि जूनियर स्कूल छोड़ने के बाद, जूनियर हाई स्कूल छोड़ने के बाद, क्योंकि मैं हेड था, हेड मतलब मुखिया होता है, जो हेड होता है क्लास का, मैं मेरी क्लास का हेड था। With all the secure seniority the upper grade level, upper grade level में, क्योंकि जूनियर क्लास में अपर ग्रेड हो जाता है, अपर क्लास पास कर लेते हैं तभी तो हाई स्कूल में जाते हैं। तो जूनियर स्कूल में जो जो भी सीनियरिटी थी मेरे पास और जो भी मुझे रिस्पेक्ट मिल रही थी, मैं हेड था क्लास का, तो वो सब जाने के बाद could afford मी, जो भी मैं सुविधाएँ महसूस करता था। It felt strange starting over as a freshman, कि एक नए आदमी के रूप में, यानी एक जब नए स्कूल में जाएगा तो नया ही पर्सन लगेगा ना, कि न्यू पर्सन की तरह मुझे लाइफ में क्या स्ट्रेंज लग रहा था, अजीब सा लग रहा था, ठीक है ना। नए स्कूल में मुझे अजीब सा लग रहा था ये सब छोड़ने के बाद। The school was twice as big as my old school, और मेरे पुराने स्कूल से ये टू ट्वाइस होता है दो गुना, ठीक है ना, दो गुना, दो बार, यानी बिग बड़ा, कितना दो गुना बड़ा था कि मतलब मेरे पुराने स्कूल से ज़्यादा बड़ा था, दुगना बड़ा था। And to make matters worse, और मेक मैटर इस मामले को वर्स होता है, बैड की सेकंड डिग्री होती है वर्स, कि मुझे एक इस मामले को और भी दुखी बना देती थी, वर्स बना देती थी, बुरा बना देती थी। क्या? My closest friends were sent to a different high school, जो मेरे क्लोजेस्ट फ्रेंड थे, जो मेरे नज़दीकी दोस्त थे, मित्र थे, वो डिफरेंट यानी अलग स्कूल में चले गए थे। I felt very isolated, isolated होता है अकेलापन महसूस करना, तो मैं काफ़ी अकेलापन महसूस कर रहा था। I missed my old teachers, मैं अपने पुराने टीचर्स को बहुत मिस कर रहा था। सो मच, इतना ज़्यादा, that I would go back and visit them, मैं उनके पास जाता था और उनसे मिलता था। I would in sorry they could in they would they would encourage me to get involve in school activities so that I could meet new peoples new people. They would encourage, encourage होता है साहस देना, वो मुझे साहस देते थे टू गेट इन्वॉल्व, कि मैं इन्वॉल्व हो जाऊँ, शामिल हो जाऊँ स्कूल की एक्टिविटीज़ में, स्कूल की गतिविधियों में, सो that ताकि I could meet new peoples, ताकि मैं नए लोगों से मिल सकूँ। They told me, वे मुझे बताते थे that in time I would adjust कि थोड़ा टाइम लगेगा, मैं वहाँ पे एडजस्ट हो जाऊँगा और प्रोबेबली प्रोबेबली मतलब शायद end up the loving my new school more than I had my old one कि तुम थोड़े से टाइम पे बाद तुम उनमें एडजस्ट हो जाओगे, समायोजित हो जाओगे और शायद तुम है ना अपने नए स्कूल से इतना प्यार करो, इतना लगाव करो कि पुराने स्कूल से भी नहीं करते थे इतना, पुराने स्कूल से भी ज़्यादा लगाव करने लग जाओगे। They made me promise वो मुझसे प्रोमिस मांगते थे मतलब मेरे मेरे से उन्होंने प्रोमिस लिया दैट कि when that happened जब ये घटना हो जाएगी, क्या हो जाएगी, जब मैं अपने स्कूल से अटैच हो जाऊँगा मतलब मेरे स्कूल से लगाव हो जाएगा नए स्कूल से I would still come by and visit them from time to time कि मैं उनके पास टाइम से टाइम मिलने जाऊँ और उनको भूलूँ नहीं। I understood the psychology in what they were saying मैं उनकी साइकोलॉजी को यानी उसके उनके मनोविज्ञान को समझ गया था कि वो ऐसा क्यों कह रहे थे। But I took some comfort I took some comfort in it nonetheless कि मुझे फिर भी नॉनदलेस मतलब फिर भी मुझे कंफर्ट मिल रहा था, एक आराम की स्थिति मिलती थी। ये सब सुन के मुझे कंफर्ट मिलता था मतलब मुझे रिलैक्स मिलता था। वन संडे आफ्टरनून एक संडे को संडे यानी रविवार को दोपहर बाद not long after I had started high school कि लो मतलब ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था मुझे स्टार्ट किए हुए हाई स्कूल को। I was sitting at my home at home at our dining room table कि डाइनिंग रूम टेबल पे मैं बैठा था डूइंग my homework मेरा होमवर्क कर रहा था। It was cold and windy fall day और दिन कैसा था कि ठंडा, ठंड पड़ रही थी और विंडी मतलब हवादार, तेज हवादार, हवा हवा और ठंडा, हवादार और ठंडा मौसम था, ठंडा दिन था वो। And we had a fire going in our fireplace और हमने अपने फायर प्लेस पे, फायर प्लेस यानी अंगीठी वगैरह जहाँ पे भी आग जलाते हैं वहाँ पे आग जला रखी थी। एज यूजुअल जैसा आमतौर पे होता था, my red tabby cat was laying on top of all my papers मेरी जो रेड टैबी मतलब धब्बे धारीदार जो धब्बे वगैरह होते हैं, रेड धब्बों वाली यानी धारीदार कैट, लाल धारियों वाली cat lying on my top कि मेरे पेपर्स के ऊपर बैठ जाती हैं। Purring loudly and occasionally Swatting at my pen for entertainment sake. अब वो क्या करती है, परिंग होता है जो मियाऊं की साउंड होती है ना, वो होती है परिंग, मतलब वो लाउडली मतलब ज़ोर से बोलती है, यानी घुर्राती है या मियाऊं की साउंड करती है। Occasionally swatted at my pen for entertainment, और मेरे पेन पे पंजों से क्या लगाती है, थपथपाती है पंजों से पेन को, इंटरटेनमेंट यानी सिर्फ मनोरंजन के लिए। She was never far from me, कि वो मुझसे कभी दूर नहीं जाती थी। I had rescued her when she was a kitten, कि वो जब किटन, किटन होता है कैट का जो बेबी होता है उसको किटन बोलते हैं, जब वो छोटी बेबी थी तब मैंने उसको बचाया था। एंड सम how she knew, और फिर भी वो जानती थी, किसी न किसी तरह से वो जानती थी that I was the one, मैं ही वो हूँ responsible for giving her good life, जिसकी वजह से वो अच्छी ज़िंदगी जी रही है, मतलब उसकी अच्छी लाइफ के लिए मैं ही रिस्पॉन्सिबल हूँ, मैं ही जिम्मेवार हूँ। My mother kept stoking the fire to keep the house nice and warm, कि मेरे घर को सुंदर और वार्म यानी गर्म बनाने के लिए मेरी मम्मी क्या कर रही थी, स्टोकिंग होता है ईंधन डालना, फायर, फायर मतलब आग में जो ईंधन डाल रही थी। सडनली अचानक I smell something strange, मुझे कुछ स्ट्रेंज अजीब सी स्मेल महसूस हुई। And then I notice it, मैं तब मैंने इसको नोटिस किया, मतलब देखा। Smoke pouring in through the seams of the ceiling, ceiling होता है छत, सीलिंग से सीम से होती है दरारें, सीलिंग दरारों से क्या हो रहा था, स्मोक धुआँ निकल रहा था। The smoke began to fill the room so quickly that we couldn't barely see, कि स्मोक जल्दी से मतलब इतना जल्दी रूम में भर गया, इतना क्विकली भर गया कि हम मुश्किल से कुछ देख पा रहे थे, मतलब दिख नहीं रहा था। ग्रुपिंग मतलब ग्रुप बना के। Our way to the front door, हम फ्रंट डोर की तरफ हमने रास्ता ढूंढा। We all ran into the front yard, हम फ्रंट यार्ड की तरफ दौड़े, फ्रंट यार्ड की तरफ दौड़े मतलब सामने आँगन की तरफ दौड़े। बाय the time, उसी time we made our way outside, हमने हमारा वे मतलब रास्ता बना लिया बाहर की तरफ। The whole roof was engulf in flames, जैसे ही मतलब हमने यार्ड की तरफ आँगन की तरफ गए ना, हमने अपना रास्ता ढूंढा, इसी टाइम के दौरान the whole roof पूरी छत है ना वो क्या हो रही थी, इनगल्फ मतलब वो पूरी इनगल्फ हो गई थी, मतलब शामिल हो गई थी किसमें, फ्लेम्स, फ्लेम्स मैंने लपटों में बदल गई थी। And it was separating, separating quickly, और ये क्या हो रहा था, सेपरेटिंग क्विकली यानी धुआँ धीरे जल्दी से फैल रही थी। सेपरेटिंग होता है फैलना, जल्दी से फैल रही थी फ्लेम्स, आग की लपटें। I ran to the neighbours to call the fire department. मैं नेबर की तरफ दौड़ा फायर डिपार्टमेंट को बुलाने के लिए। While I was watched my mother ran back to into the house. और जब मैं वापस आया तो मैंने देखा कि मेरी मदर घर के अंदर से वापस आ रही है। My mother then ran out the of the house carrying a small metal box full of important documents. और मेरी मदर क्या लाती है तब घर के अंदर से, कैरिंग मतलब उठा के लाना, एक स्मॉल एक छोटा सा मेटल धातु का बना बॉक्स लाती है जिसमें क्या थे, इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स रखे थे। She drop the case on the lawn, वो लॉन में उस केस को रख देती है। एंड इन क्रेज्ड स्टेट, और एक पागलपन, क्रेज होता पागलपन की स्थिति में, ran back into the house, और घर में वापस दौड़ पड़ती है। I knew what she was after, मुझे पता था कि वो उसके बाद क्या लाएगी। My father had died when I was young, मेरे पिताजी की मृत्यु हो गई थी जब मैं छोटा था। And I was certain that she was not going to let his pictures and letter go up in flames. और मुझे पता था कि वो I was certain, मुझे पूरे निश्चित तौर पर पूरा पता था कि मुझे विश्वास था कि वो उनको उस उनकी पिक्चर्स और जो उनकी तस्वीरें हैं और उनके लेटर्स हैं उनको फ्लेम में नहीं जाने देगी, मतलब फ्लेम के लिए नहीं छोड़ेगी, मतलब आग की लपटों के लिए उनको नहीं छोड़ेगी, उनको ले आएगी। They were only things that she had to remember him by, और वही केवल चीज़ें हैं जिनसे हम उनको याद करते हैं, फादर को याद करती हैं, मतलब मम्मी उनको याद करती हैं। Still I screamed at her, फिर भी मैं चिल्लाया, मोम नो, मम्मी नहीं, मम्मी नहीं। तो I was about to run after her, मैं उस उनके पीछे दौड़ने ही वाला था। When I felt a large hand hold me back, कि मुझे मैंने महसूस किया कि पीछे से एक बड़े से हाथ ने मुझे होल्ड कर लिया, पकड़ लिया है। It was fireman, ये कौन था? ये फायरमैन था। I hadn't even notice that the street had already filled with fire trucks. मैं मैंने नोटिस ही नहीं किया कि पूरी गली पहले से ही फायर ट्रक की भर चुकी थी, फायर ट्रक आ चुके थे। I was trying to free myself, मैंने अपने आप को फ्री करने की, मतलब छुड़वाने की कोशिश करी, कोशिश की from his grasp. Yelling, yelling होता क्राइंग, ठीक है। उन, उन, उसने मुझे पकड़ रखा था तो उसके उसे पकड़ने से मुझे अपने आप को छुड़ाने की कोशिश की, यही कराते हुए, you don't understand, आप नहीं समझते, my mother is in there, मेरी मदर अंदर है, मेरी माँ अंदर है, आप नहीं समझ रहे। He held on to me While other fire fighters ran into the house उसने मुझे पकड़े रखा और जबकि दूसरे जो फायर फाइटर थे वो घर के अंदर चले गए। He knew that I wasn't acting very logically वो मुझे, वो जानता था ही न्यू वो जानता था कि मैं जो एक्ट कर रहा हूँ, जो मैं कर रहा हूँ ऐसे एक्टिंग वो लॉजिकल नहीं है, तर्क, तर्कपूर्ण नहीं है। And that if I were sorry he were he के साथ वैसे तो वो आ जाता है ही के साथ वर क्यों लगाया? क्योंकि उसने कल्पना कर रखी है यहाँ पे कि he were to let go अगर वो मुझे जाने देता I did run मैं दौड़ पड़ता he was right वो सही था, ठीक है ना, मैं आग की तरफ दौड़ पड़ता अगर वो मुझे छोड़ देता तो। It's all right सब ठीक है they all get her वो अंदर उनको ले आएँगे he said उसने कहा। He wrapped a blanket around me उसने मेरे चारों ओर एक ब्लैंकेट डाल दिया, मतलब ब्लैंकेट होता है कंबल, कंबल उड़ा दिया मुझे। And sat me down in our car और हमारी कार में मुझे बैठा दिया। सून आफ्टर that उसके बाद a fireman emerged from our house एक फायरमैन हमारे घर से निकला, बाहर निकला with my mom in tow tow होता है रस्सा, ठीक है ना, तो मेरी मेरी माँ के साथ वो निकला, रस्से के साथ, मतलब मेरी माँ को खींचते हुए निकला। He quickly took her over the over to the truck वो ट्रक के ऊपर उसने जल्दी से उनको लेटाया and put an oxygen mask on her और उन, उनको ऑक्सीजन मास्क उनके ऊपर लगाया। I ran over and hugged her मैं उसके तरफ गया और उसके लिपट गया मदर के हर। ऑल those time उस time I ever argued with her कि मैं हमेशा उनके साथ आर्ग्यूमेंट होता है तर्क करना, आर्ग्यू करता था और हेटर्ड जो नफ़रत करता था, जो नफ़रत से बोलता था। Her vanish at the thought of losing her कि उनको कहीं खो दूँ, उस खोने के ख्याल से वो सब कुछ वैनिश हो गई, वैनिश यानी ख़त्म हो गई, वो सभी जो आर्ग्यूमेंट जो हेटर्ड थी वो सब ख़त्म हो गई। She is going to be okay वो जल्दी ठीक हो जाएगी सेड the fireman fireman ने कहा। She just inhale a little smoke मतलब उनके अंदर थोड़ा सा धुआँ चला गया है, इनहेल मतलब सांस के साथ अंदर जाना। And then he ran back to the fight the fire वो दोबारा फिर आग की तरफ चला गया आग को बुझाने के लिए। While my mother and I sat there gazed gazed होता है देखना, ठीक है ना, आ, मतलब बिना सोच कुछ विचार ना आए वैसे ही देखते रहना हेल्पलेसली, तो वो होता है गेज्ड कि मैं और मेरी मदर देखते रहे। I remember watching my house burn down and thinking that There was nothing I couldn't do about it. मुझे आज भी याद याद आ जाता है कि मेरे घर जलते हुए और अपने आप को कुछ भी ना करते हुए सो मैं सोचता हूँ अभी भी अपने घर को जलते हुए और मेरे कुछ ना करने के बारे में सोचता हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता था। फाइव आवर लेटर, पाँच घंटे बाद, the fire was finally out, कि आग पर फाइनली आउट हो गई, मतलब आग बुझ गई लगभग पूरी। Our house was almost completely burnt down, कि हमारा घर लगभग पूरा जल गया था। But then it struck me, फिर मुझे एकदम से स्टक मी मेरे दिमाग में आया। I hadn't seen my cat, मैंने अपनी कैट को नहीं देखा। Where was my cat, मेरी बिल्ली कहाँ है, कहाँ थी। मच टू my horror, मेरे डर और भी बढ़ गया। I realise that she was nowhere to be found, जब मैंने महसूस किया कि मैंने उसको कहीं नहीं पाया। Then all at once it hit me, और फिर अचानक मुझे क्या याद आया। The new school, नया स्कूल, the fire, आग, my cat, मेरी बिल्ली। I broke down in tear, मैं फूट फूट कर रोने लगा। एंड क्राइड क्राइड, और चिल्ला चिल्ला कर रोने लगा। I was suffering loss a big time, और मैं अपने आप को बड़े लॉस में समझ रहा था उस टाइम पे कि मैं मेरा बहुत लॉस हो गया। सफरिंग कर रहा था मतलब मैं सफ़र कर रहा था, सहन कर रहा था एक टाइम से। The fireman wouldn't let us go back to the house that night. उस रात हमें फायर वालों ने यानी फायरमैन ने हमें अंदर जाने के लिए मना कर दिया कि आप अंदर नहीं जाओगे। It was still too dangerous, अभी भी वो ख़तरनाक था, मतलब घर के अंदर जाना खतरनाक था। डेड और अलाइव, मर मर डेड मतलब मरे हुए या अलाइव जिंदा। I couldn't imagine living without knowing about my cat, कि मैं इमेजिन कल्पना भी नहीं कर सकता था कि मैं वो जगह छोड़ दूँगा बिना मेरे कैट के जाने हुए, कि मेरी बिल्ली की मर मर गई या ज़िंदा है इसकी खबर के बिना मैं कल्पना भी नहीं कर सकता था कि उस जगह को छोड़ने के बारे में। रिगार्डलेस, फिर भी I had to go, फिर भी मुझे जाना पड़ा, मुझे वो जगह छोड़नी पड़ी। We piled into the car with just clothes on our backs, हम सिर्फ कपड़ों के साथ ही, जो कपड़े हमने पहन रखे थे कपड़ों के साथ कार में बैठ गए। And a few of the fireman's blanket, और कुछ जो फायरमैन ने ब्लैंकेट दिए थे ना, कंबल दिए थे उनके साथ। And made our way to my grandmother's grandparents house to spend that night, और वो रात बिताने के लिए हम अपने ग्रैंड पेरेंट्स यानी दादा दादी के घर पर चले गए।
The next day, अगले दिन मंडे, अगले दिन मंडे को I went to school, मुझे मैं स्कूल गया। When the fire broke out, जब आग लगी, I was still wearing the dress, मैं ड्रेस पहने हुआ था, स्कूल की यूनिफॉर्म पहने हुआ था। I had worn to church that morning, मैं उस मॉर्निंग चर्च में गया था। But I had no shoes, लेकिन मैंने शूज़ नहीं पहन रखे थे। I had kicked them off, मैंने उनको उतार दिया था। When I was doing my homework, जब मैं अपना होमवर्क कर रहा था। They became yet another casualty of the fire, और वो भी आग के शिकार हो गए, यानी जूते भी आग में जल गए। So I had to borrow some tennis shoes from my aunt, इसलिए मैंने अपनी आंट के क्या टेनिस शूज़ पहने, टेनिस यानी खेलने वाले जूते पहने। Why couldn't I just stay home from school, कि मैं घर पे क्यों नहीं रह सकता, स्कूल जाना क्या ज़रूरी है। My mother wouldn't hear of it, मेरी माँ ने ये सब कुछ नहीं सुना। But I was totally totally embarrassed by everything, मैं इन सभी से बहुत निराश था, मतलब बहुत हताश था, उदास था इन सब चीज़ों के, सभी चीज़ों के बारे में। The cloth I was wearing looked weird, weird होता है स्ट्रेंज, तो जो मैंने क्लोथ डाल रखे थे वो बहुत अजीब से लग रहे थे। I had no books, मेरे पास किताबें नहीं थी, और होमवर्क ना ही होमवर्क कर रखा था। And my backpack was gone, और मेरे पास ना ही बैक पैक होता है जो थैला पीछे बैक पे लटका के ले, ले जाते हैं ना स्कूल का थैला, कि ना मेरे पास स्कूल का थैला था। I had my life in that backpack, जो बैक पैक था, जो थैला था, उसमें मेरी, मेरा जीवन था। The more I try to fit in, जैसे ही मैं फिट होने की कोशिश करता, एडजस्ट करने की कोशिश करता अपने आप को, the worse it got, और वो मेरे साथ कुछ ना कुछ गलत हो जाता। Was I destined destined to be an outcast, outcast होता है मतलब एग्जाइल कर देना, मतलब देश निकाला एक तरह से निर्वासित, कि क्या भाग्य ने मुझे निर्वासित and geek all my life, geek होता फुलिश, कि मुझे एक निर्वासित और मूर्खों की तरह भटकने के लिए ही भाग्य ने बनाया है क्या पूरा जीवन के लिए। That's what I it that's what it felt like, और मैं इस तरह से अपने आप को सोचता था, मतलब ऐसा महसूस कर रहा था। I didn't want to grow up, मैं बड़ा नहीं होना चाहता, चेंज बदलना नहीं चाहता, और have to handle my handle life, मैं हैंडल और लाइफ को हैंडल नहीं कर सकता था। If it was going to be this way, और इसी प्रकार से सब कुछ चलता रहा तो मैं अपनी लाइफ नहीं जीना चाहता था, ठीक है। I just wanted to curl up, curl up होता है समराइज, ठीक है ना, कुछ सम अप कर देना, कि मैं अपनी लाइफ को समराइज करना चाहता था, एंड डाई, और मरना चाहता था।
I walked around school like zombie. Zombie होता है मतलब वैसे घूमना, ठीक है ना, डल डल की तरह, मतलब एक करुणाजनक व्यक्ति की तरह घूमना, ठीक है ना, जोम्बे, ठीक है ना। एक मैं एक उस दिन क्या स्कूल में कैसे घूमता रहा, करुणाजनक व्यक्ति की तरह घूमता रहा, डल पर्सन की तरह घूमता रहा। Everything felt surreal and I was sure that what was going to happen. Surreal होता है स्ट्रेंज, ठीक है ना। एवरीथिंग फेल्ट स्ट्रेंज, मुझे सब कुछ क्या लग रहा था, बिल्कुल स्ट्रेंज लग रहा था, ठीक है ना। और क्या लग रहा था कि जो स्कूल में, और आई वाजंट श्योर, मुझे निश्चित रूप से ये श्योर नहीं था, विश्वास नहीं पता था what was going to happen, कि मेरे साथ क्या होने वाला है। ऑल द सिक्योरिटी, जो भी सुरक्षा, I had known, जो जिसको मैं जानता था, माई ओल्ड स्कूल, मेरा पुराना स्कूल, my friends, मेरे मित्र, माई हाउस, मेरा घर, एंड my cat, और मेरी बिल्ली, had to be ripped away, वो सब कुछ चले गए थे, यानी मेरे से अलग हो गए थे, बिखर गए थे। तो जो भी मेरे से, जो भी मैं सुरक्षा महसूस कर रहा था, जिनके बीच मेरा पुराना स्कूल हो, चाहे मेरे फ्रेंड हो, चाहे मेरा घर हो, चाहे मेरी बिल्ली हो, सभी जिनको मैं अपनी सुरक्षा समझता था, सभी मेरे से दूर हो गए थे। तो remaining part we will discuss in next video. Okay, thank you, then bye.